धनुष तीर चलाकर उद्धव महाराष्ट्र की सत्ता में ज्यादा दिनों तक नहीं रह पाए थे, लेकिन इस बार मशाल जलाकर वर्षा बंगले में लौटने की तैयारी में हैं। सीट बंटवारे की फंसी तस्वीर के बीच एबीपी न्यूज को दिए एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में संजय राउत ने सीएम पद के लिए उद्धव के नाम का पासा फेंक दिया है।
कुछ भी हो, मुख्यमंत्री उद्धव ठाक उद्धव साहब ठाकरे ही होंगे।
देखिए, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि महाराष्ट्र की जनता चाहती है कि उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री।
उद्धव के लिए बैटिंग करने के साथ संजय राउत ने सहयोगियों को चैलेंज भी दिया कि इससे बेहतर नाम मिल जाए तो सुझाएं। इस दावे के मायने इसलिए भी बड़े हैं क्योंकि संजय राउत को शिवसेना का आंख और कान माना जाता है। कह सकते हैं कि बोल भले ही संजय रहे हैं, लेकिन शब्द उद्धव के हैं।
हम अपोजिशन में नहीं बैठेंगे, ये लोग बैठने वाले हैं अपोजिशन में, हम सत्ता में बैठने वाले।
अच्छा।
शिवसेना उद्धव गुट ने सत्ता के सपने संजो लिए हैं, लेकिन परिस्थितियां विपरीत हैं। पिछली बार जब उद्धव एन डी ए छोड़कर एम वी ए में आए थे तो सीटों के मामले में वो कांग्रेस एन सी पी से आगे थे। नंबर गेम उनके पाले में था।
इस बार उद्धव ठाकरे आधी शिवसेना के साथ मैदान में हैं और सहयोगियों के साथ बराबर की सीट पर चुनाव लड़ रहे हैं। नतीजों में अगर कांग्रेस और शरद पवार की एन सी पी आगे निकल जाती है तो उद्धव ठाकरे की दावेदारी कमजोर पड़ सकती है। लोकसभा चुनाव के रिजल्ट देखकर अगर आपको बताएं तो उद्धव ठाकरे की पार्टी का जो स्ट्राइक रेट था वो कांग्रेस और एन सी पी के स्ट्राइक रेट से काफी कम था।
शिवसेना में टूट का सहानुभूति फैक्टर लोकसभा चुनाव में बहुत काम नहीं आया। दावे भले ही बड़े हैं, लेकिन उद्धव की चुनौती उससे बड़ी है। हाथों से एन डी ए के खिलाफ मशाल जलाए रखनी है और सहयोगियों से आगे भी दौड़ना है।
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel A B P Live Premium.